हलो बच्चों तो ये है आपका सेकंड वीडियो फॉर क्लास एट सब्जेक्ट जियोग्रफी चैप्टर थर्टीन नौर्थ अमेरिका जियोग्रिपिकल फीचर्ज तो पिछले वीडियो में हम पढ़ रहे थे कैनेडियन शील्ड के बारे में जो की सबसे पुराना प्लीन है बहुत बड़े बड़े यहां पर मैदान है पुरे वर्लड की ठीक है और यह जो शील्ड है बेटा यह दोनों तरफ से All side से, तोनों तरफ से नहीं, सभी साइट से Hudson Bay से Surrounded है, ठीक है? जैसे हमारे यह Bay of Bengal है, बंगाल की खाड़ी जिसे हम कहते हैं, वैसे ही यहाँ पर Hudson Bay है, ठीक है? मैं आपको diagram में दिखाते हूँ, map में दिखाते हूँ, ठीक है? यह देखिए बच्चों यह Bay of Hudson है और यह पूरी इसे Canadian Shield यह बहुत बड़ा मैदान आप इसे एक बोल सकते हैं इस तरह से प्लीन है यह ठीक है Central देखे ग्रेट Central प्लीन लिखा हो है ना मैदान का मतलब बिटा प्लेग्राउंड नहीं होता है सिर्फ मैदान का मतलब ऐसे एरе जहां पर पहाड नहीं है ठीक है अब अगर हम देखे बिटा तो यहां पर बहुत सारे लेक्स है ठीक है five great lakes है sweet and fresh water के इनका नाम है superior Michigan, Euron, Erie, Ontario ठीक है famous Niagara Falls भी यहीं located है between Erie Lake and Lake Ontario के बीच में ठीक है यहां से St. Lawrence River जो है link करती है lakes को water से जो कि एक बहुत important water support है North America के लिए और entire land have descending slopes start from north to south से छोटे बड़े छोटे बड़े मतलब इस तरह से पहाड है ठीक है आगे दिखेंगे हम influence of the ocean current ocean currents का इस पे क्या असर पड़ता है North America पे ठीक है तो rocky mountain ranges main water divider in North America where flow of rivers divert in different directions तो rocky mountain ranges जो है main water divider है North America की पहाडों के बीच के लिए जहां पर flow of rivers जो है मतलब rivers जो है अपने directions को divert करती है ठीक है तो सबसे पहला है Pacific Ocean Current in West West में Pacific Ocean Current है Yukon, Columbia, Fraser, Colorado ये सारी जो rivers है यहां से Pacific Ocean में मिलती है फिर है Atlantic Ocean Current in East यहां पर St. Lawrence, Mississippi, Missouri, Rio Grenade Mississippi River यहां पर डेल्टा बनाती है और फिर जाके कहां मिल जाती है Gulf of Mexico में ठीक है फिर है Arctic Current in North यहां पर कौन-कौन सी river मिलती है McKenzie, Churchill, Nelson, etc. यह सारी rivers यहां से होते हुए Arctic Ocean में मिलती है ठीक है तो यह हमने rivers के बारे में पढ़ा अब हम थोड़ा सा देखेंगे यहां के climate के बारे में तो four factors हैं यहां पर जो North America के climate को affect करती है सबसे पहला है Latitudinal Expansion of Continent मतलब किस तरह से continent Earth के Northern Hemisphere में फैला हुआ है फिर है surface, diversities, फिर है permanent, wind, then current current में आपका wind current भी हो सकता है, water current भी हो सकता है current होता है क्या है बिटा? current वैसा current नहीं जो electricity में होता है जब बहुत तीज हवा बहती है तो उसमें एक खुद का energy होती है water में खुद की energy होती है ना लहरें जो होती है पानी की उसे ही हम current कहते है ठीक है? तो one by one अब हम यहाँ पर देखेंगे इनके effect तो सबसे पहला है latitudinal expansion of continent North America extends from tropics in south to the subtropical in the central and south to the arctic in the north तो यहाँ से यहाँ तक North America fell हुए है ठीक है? तो southern part जो है इसलिए इसका बहुत ज़्यादा hot नहीं है बहुत ज़्यादा गरम नहीं है वहीं central part जो है ठंडा है और cold और north part बहुत ज़्यादा ठंडा है तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं आपको variety की climates मिलेंगे तो नौर्थ अमेरिका ज्यादा तरह नौर्थ अमेरिका जो है आपका temperate zone में है ठीक है? Temperate zone में मतलब moderate यहाँ पर climate है वहाँ ज़्यादा गरम नहीं होता है जैसा हमारे यहाँ होता है ठीक है? आगे देखते हैं effect of surface diversities surface diversities मतलब कितने पहाड हैं कितने plane areas हैं etc अगर हम west cordilleras की बात करें बेटा तो western wind जो आती हैं यहाँ पर okay तो western wind जो आती हैं पर अपने साथ बहुत ज़्यादा बारिश ले करके आती हैं और इसलिए plains of prairies जो हैं बहुत उन्हें कम बारिश मिलती है क्योंकि ज़्यादा तर बारिश जो है पहाडों side में हो जाती है ठीक है south east plateaus mountains की बात हम करें यहांके तो the rain increases gradually बारिश पहाडों के असपास का जुर्य है वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है north of the continent continent के north side में बहुत ज़्यादा snowfall होती है ठीक है बारिश जो है snowfall के form में आती है फिर effect of permanent wind west cordilleras और highlands की हम बात करें बेटा तो they have extended north से south तक फैले हुए है polar winds जो है यहाँ पर winter में चलती है और hot summer wind यहाँ पर summer में चलती है ठीक है इसलिए winter में बहुत ज़्यादा थेंडा होता है और summer में बहुत ज़्यादा गरम नहीं होता southern और southern eastern coast यह गरम बात करें continent fall in the region of trade winds north western coast falls in region of west lies these parts therefore receive heavy rain because atmospheric pressure move toward south in winter south में winter में atmospheric pressure बहुत ज़्यादा होता है west lies start blowing over western California जिसकी वज़े से California में बारिश आती है आपको पता है हवाए बारिश लाती है अपने साथ monsoon wind effect करती है Mexican region को और इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है गरमियों में भी because of the effect of trade wind Gulf of Mexico south eastern coastal areas receive rainfall throughout the year तो Mexico south eastern coastal areas में सारे साल बारिश होती है ठीक है effect of currents के अगर हम बात करें बेटा तो hot and cold current flowing near coastal areas affect the climate coastal areas में जो hot and cold current होते है water की वज़े से coast sea की वज़े से वो climate को effect करते हैं Gulf stream south east coast में flow होते हुए जाती है तो Alaska current flows with the north western coast because of the effect of these current temperature near the coast does not dip very slow they receive same rain also और इन currents की वज़े से coastal areas का जो temperature है वो बहुत ज़दा low नहीं होता है moderate रहता है ठीक है cold laborator current पास होते है north eastern part से California current flows along the southwestern past part and they make the climate of these coastal regions extremely cold और यही California current जो है coastal areas का जो climate है बहुत थंडा करते है ठीक है near newfoundland land a golden current he meets and this area remains covered with dense fog और newfoundland वाला जो area है हमेशा बहुत ज़दा कोरे से धका हुगा होता है ठीक है और इसलिए in areas में navigations जो है बहुत difficult हो जाता है navigation का मतलब यहां वहां जाना changes in temperature and fog are very helpful for fishing therefore this area is famous all over the world for fishing इन areas में इस तरह से temperature change होना कोहरा होना यह सारी चीज़े fishing के लिए बहुत अच्छी होती है और इसलिए यह areas world famous है fishing के लिए ठीक है distribution of rainfall के अगर हम बात करें बेटा तो continent में जादा तर बारिश जो है summer के season में होती है ठीक है there are three western regions which get heavy rainfall तीन रीजन है जहां पर heavy rainfall होती है ठीक है then western western wind in the western coast of British Columbia यह ऐसे areas जहां पर बहुत heavy rainfall होती है तो as we proceed from east coast to western areas distribution of rainfall becomes very low जैसे जैसे आप east coast से western areas में बढ़ेंगे बारिश का distribution जो है वो कम और कम होता जाएगा Arizona desert in southwest of US United States have very scanty rainfall Arizona desert जो है southwest का US का यहां पर बहुत कम बारिश होती है ठीक है अब हम बात करेंगे natural vegetation and wildlife की तो climate and physical features have great influence on natural vegetation किसी भी area का बेटा climate और वहां के physical features मतलब किस तरह की पहाड़ है मिटी कैसी है है प्लाटियोस कैसी है किसी भी area के यह चीज़ें वहां के vegetation पर effect करती है ठीक है क्योंकि vegetation code का grow होना उनका survive करना climate को depend करता है अब North America एक ऐसा climate है while Mediterranean vegetation है वहां पर मतलब हर तरह की vegetation वहां मिल जाएगी क्यों क्योंकि यहां पर climate or uneven distribution of rainfall है हमारे यहां जैसा नहीं के 4-4 महिने बारिश हो रही है तो हुई रही है ठीक है फिर diversity is witnessed in vegetation also मतलब विविदता आपको देखने को मिलेगी vegetation में भी North America is rich in forest, wealth jungle भी बहुत है यहां पर distant northern part of tundra remains covered with snow northern part में जो tundra region है वो हमेशा बर्व से धका होता है maximum period of the year मतलब साल के जादा तर हिस्सा यहां पर बर्व से धका होता है और सिर्फ कुछ ही हफ्तों की गर्मी यहां पर पढ़ती है mostly this land is covered under snow so big trees cannot grow अब जब बर्व से धका हो है तो यहां बड़े-बड़े पेड नहीं है बिटा टुंडरा vegetation है जिसमें moss, lichen, small shrubs, मतलब यह काई वगेरा चुटे-चुटे पौधे जिसमें फूल होते हूँ यह सब कुछ यहां पर है देन आपको variety of यहां पर घास मिलेगी ठीक है आपको ज़्यादा तर एरिया बर्व से धकाव और बैरन दिखेगा मतलब कैसा विग्दम बंसर कुछ ही एनिमल्स यहां पर पाए जाते हैं जैसी कि reindeer यहां पर पाए जाते हैं भारा सिंगा जो होते हैं आपर इन्हें काम धेनू कहा जाता है एसके मोज की ठीक है क्योंकि इनकों पर इनसे काट पसा करके इन पर ट्रावलिंग करते हैं समान यहां वहां लेके जाते हैं साउथ टुंडरा के हम बात करें तो इस्ट से वेस्ट तक पहला हुआ है जो कि ठंड में बहुत ठंडा होता है और यह पूरा एरिया जो है कॉनिफरेस फॉरेस्ट बेल्ट का आ जाता है यहां पर कॉनिफरेस्ट ट्रीज होते हैं जो की कॉनिकल शेप्स की होते हैं आप सभी को पता होंगे ठीक है एक बार यहां पर आप देख लीजे नाचुरल वेजिटेशन मैप की यहां पर शो किया गया है यह ना यह प्रेरी ग्रास लैंड जागा प्रोविंस हाई डेजर्ट वेजिटेशन सेमी डेजर्ट वेजिटेशन गल्फ ओफ मेक्सिको एट्सेक्टर ओकी तो बच्चों मैं यह वाला वीडियो यही पर फिनिश कर रहे हूं वीडियो को आप ध्यान से देखेगा आपको सब को अच्चे से समझ में आएगा